हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ चिकन मसाला का रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं। कढ़ाई गरम करेंगे, उसमें थ्री टेबलस्पून Oil डालेंगे। Oil गरम होने के बाद दो बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और प्याज को फ्राई करेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम में, जब तक गोल्डन ब्राउन ना हो जाए, इसका कलर जब तक चेंज ना हो जाए। और यहाँ पे दो हरी मिर्च काट के डाल देंगे, इसको भी फ्राई करेंगे प्याज के साथ। अब हमारा प्याज का कलर भी चेंज हो गया है। अब हम यहाँ पे 2 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। इसको भी एक मिनट के लिए भुनेंगे ताकि इसका कच्चा स्मेल चला जाए। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, नहीं तो नीचे से मसाला लग जाएगा। अब इसको हम भून लेंगे अच्छे से। भूनने के बाद 1 टीस्पून रेड chilli powder डालेंगे, इसको भी मिला लेंगे। आप बाद में भी डाल सकते हैं, मगर तेल में डालने से आ, करी का कलर अच्छा आता है। फिर एक टमाटर प्यूरी डाल देंगे, इसको भी भूनेंगे अच्छे से जब तक टमाटर पूरा सॉफ्ट ना हो जाए। अब हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून जीरा पाउडर और 1 टीस्पून धनिया पाउडर। ये सबको मिला लेंगे। 1 टीस्पून नमक डालेंगे या स्वाद के अनुसार आप भी डाल सकते हैं। इसको मिला लेंगे और कवर ढक के इसको 5 से 6 मिनट के लिए कुक होने के लिए छोड़ेंगे। अभी हमारा मसाला भी ऑलमोस्ट पक गया है, तेल ऊपर आ गया है। हम यहाँ पे 2 टेबलस्पून दही डालेंगे। दही को अच्छे से मसाले के साथ मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद यहाँ पे हम 1 टीस्पून चिकन मसाला पाउडर डाल देंगे। अब हम कवर ढक के मसाला और दही को 4 से 5 मिनट के लिए कुक होने के लिए छोड़ देंगे। अब दही और मसाला सब अच्छे से हमारा भुनी हो गया है। अब हम चिकन पीस डाल देंगे सब। आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहा है तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पर मैं 800 ग्राम चिकन ली हूँ। चिकन को मसाला में अच्छे से हम भुनेंगे, 1-2 मिनट के लिए इसे मसाला में भुनेंगे।
भुनने के बाद हम कवर लगा लेंगे और आठ से दस मिनट के लिए कुक होने के लिए छोड़ेंगे। अब अभी चिकन से पानी छोड़ दिया है। चिकन भी हमारा ऑलमोस्ट गल गया है। आप भी ऐसे सिंपल तरीके से घर में बना सकते हैं। अब हम यहाँ पर हाफ़ कप गरम पानी डालेंगे और हाफ़ टी स्पून गरम मसाला डाल देंगे। इसको मिला लेंगे और चार से पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। देखिए हमारा चिकन मसाला रेडी हो गया है। अब हम धनिया पत्ता ऊपर डाल देंगे, इसको भी मिला लेंगे। अब हमारा चिकन मसाला बनके रेडी हो गया है। आप इसे गरम गरम सर्व कर सकते हैं राइस और रोटी के साथ।